हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे चिली पनीर, वो भी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए बनाते हैं। तो हम पहले इसका मिक्सचर बनाकर रेडी कर लेंगे। तो उसके लिए हम प्लेट में चार बड़े चम्मच डालेंगे कॉर्नफ्लोर। अब कॉर्नफ्लोर डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच मैदा। तो आप ये बड़ी वाली चम्मच होती है ना, उससे मेज़र करना है। अब इसमें ऐड करेंगे हम थोड़े मसाले, लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा अमचूर का पाउडर। अब हम ये डालने के बाद ना अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। आप मसाले थोड़े कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये देखिए मिक्सचर बनकर हमारा रेडी हो गया है। अब हम पनीर को इस तरीके से पीसेस में कट कर देंगे। तो ये देखिए मेज़रमेंट से मैंने ढाई सौ ग्राम ली है। कट करने के बाद इसको जो हमने मिक्सर बनाया था ना, उसी में इसे अच्छे से कोट करना है। अच्छे से डिप करके इसको ये देखिए इस तरीके से करेंगे। अब ये देखिए कढ़ाई में तेल ले लिया है और जो भी आप फ्राई के लिए यूज़ करते हो ना तेल, वही वाला यूज़ करना है। अच्छे से तेल हमारा गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ओवर भी नहीं, बस नॉर्मल मीडियम मतलब गर्म हमारा होना चाहिए। और इस तरीके से कोट करते हुए हमें, मतलब जैसे ही आप कोट करते जाओ वैसे ही इसे फ्राई करना है। आपको रखना नहीं है कोट करके, सारे कोट करके रख दो फिर उसके बाद आप मतलब लास्ट में फ्राई करोगे, ऐसा नहीं करना आपको। जैसे ही आप कोट करते जाओगे ना वैसे ही इसको फ्राई करते जाना है, तभी आपकी ये जो पनीर है ना बहुत अच्छे से फ्राई होएगी। तो ये देखिए इस तरीके से हम फ्राई कर लेंगे धीरे धीरे करके। बहुत ज़्यादा हमें इसे ना ओवर कुक नहीं करना है, बस थोड़ा सा ना ये गोल्डन ब्राउन हो जाए उतना ही हमें इसे फ्राई करना है। और ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं। ये देखिए इस तरीके से बस थोड़ा थोड़ा चलाते हुए इसको हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको फ्राई होने में। तो ये देखिए आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। बस इतना ही हमें करना है, बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना इसको। तो इस तरीके से हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए हो चुका है ना। अब इसे हम एक प्लेट में अच्छे से निकाल देंगे। प्लेट में आप टिश्यू पेपर लगाकर इसको निकाल सकते हैं, एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा इस तरीके से। तो मैं इस तरीके से मैंने थोड़ा सा दिखा दिया आपको। अब मैं सारे ऐसे ही फ्राई कर कर रेडी कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने सारे पनीर को फ्राई कर कर रेडी कर लिया है और बहुत अच्छे से ये फ्राई हुए हैं। आप देख सकते हैं इससे चिली पनीर बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होती है। तो ये देखिए इसको और भी हम चटपटा बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने कढ़ाई ले ली है। अब इसमें डालेंगे हम दो बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। तो देखिए तेल डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च। तेल जब थोड़ा गर्म हो जाए ना तभी डालना है हमें। और थोड़े से कटे हुए लहसुन डाल देंगे, तो इससे ना फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो मिर्ची और लहसुन को डालने के बाद हमें इसे बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, बस थोड़ा हल्का सा इसका कच्चापन निकल जाए उतना ही करना है। अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए प्याज और कटे हुए शिमला मिर्च। तो ये देखिए इस तरीके से डाल देंगे। तो आप शिमला मिर्च की और प्याज की क्वांटिटी थोड़ी और भी बढ़ा सकते हैं, जितना भी आपको पसंद हो उस हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसको डाल देंगे। अब इसको हमें ना थोड़ा सा पकाना है, बहुत ज़्यादा इसको ना कुक नहीं करना है, जैसे कि थोड़ा ना क्रंची सा क्रंचीपन इसमें रहना चाहिए, उतना ही करना है। तो ये देखिए अच्छे से हो चुका है और इसने अपना ऑयल भी साइड से रिलीज़ कर दिया है। बस ये थोड़ा सा क्रंच रहना चाहिए, उतना ही करना है। इस तरीके से ये रेडी हो गया है। अब हम इसमें थोड़े से सॉस डालेंगे। तो ये मैंने तीन बड़े चम्मच डाल दिया है टोमेटो केचप। तो इस तरीके से इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है।
अब हम डालेंगे इसमें दो बड़े चम्मच सेजवान सॉस। तो इससे भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही चटपटा ये बनकर रेडी होता है। तो इसको डालने के बाद इसमें थोड़ा सा डालेंगे हम सोया सॉस। सोया सॉस हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा इसमें फ्लेवर के लिए ऐड करना है। तो इसको डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे ताकि सारी जो सॉस डाली है ना, सारी अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आप चाहो, वैसे सॉस में तो पहले ही ऑलरेडी सॉल्ट होता है, अगर आप मतलब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा सॉल्ट इसमें ऐड कर भी सकते हो, वैसे ज़रूरत नहीं है ऐड करने की, आप चाहो अगर जैसे ज़्यादा खाते हो तो आप डाल सकते हो। तो ये देखिए हमारा ये बहुत अच्छे से पक गया है। अब इसमें जो हमने ये फ्राई करे थे ना पनीर को, बस इसमें डाल देंगे। तो देखा कितने आसान तरीके से बन गया और ये बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। तो जैसा कि कभी भी शाम को आपको कुछ खाने का मन है, चटपटा सा खाने का मन है और आपके पास पनीर रखी है, आप सोचो कि क्या बनाना है, तो इस तरीके से चटपटा सा बनाकर खाइए। और एक बार बनाओगे ना तो बार बार आपका बनाने का मन करेगा, क्योंकि ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। और इस तरीके से बच्चों को भी बनाकर दे सकते हैं, जो कि मतलब रो पनीर नहीं खाते हैं, चटपटा बना के दोगे ना तो वो आराम से खा लेंगे। और इसमें आप चाहो तो और भी सब्जियाँ, जैसे बच्चों के लिए बना रहे हो तो इसमें और भी सब्जियाँ आप इसमें ऐड कर सकते हो, तो उन्हें बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा आपने इसमें सब्जियाँ वगैरह भी डाली हैं। तो इस तरीके से बहुत ही हेल्दी तरीके से बनाकर आप बच्चों को दे सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगा इसका टेस्ट। तो ये देखिए बहुत ही कम सामान में बनकर रेडी हो जाता है और बनने में तो बहुत ही कम समय लगता है इसका। तो इस तरीके से ये बनकर हो गया है रेडी। अब इसमें थोड़ा सा गार्निश कर देंगे। ये जो हरी प्याज होती है ना, थोड़ा सा काट के डाल दी, पूरी तरह ऑप्शनल है गार्निश, तो आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से जस्ट गार्निश के लिए मैंने डाला है। और ये देखिए देखने में जितना अच्छा लग रहा है ना, ये खाने में इसका टेस्ट उससे भी ज़्यादा अच्छा है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आने वाली है ये। तो ये देखिए बनकर रेडी हो गया है हमारा। अब हम इसे सर्व कर लेंगे प्लेट में इस तरीके से। ये देखिए सर्व हो गया है। तो चलिए इस तरीके से आप भी इसे ट्राई करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि जैसे ही वीडियो डालूँ तो आपका उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तब तक के लिए बाय बाय।